Welcome to The Web Maths. आज हम लोग समांतर श्रेणी का Introduction लेकर आया हूँ। चलो हम लोग जानेंगे कि समांतर श्रेणी का होता क्या है। तो वैसा अनुक्रम जिसका अंतर या सार्व अंतर, ये हम डिस्कस करेंगे, समान हो, यानी कि उसके बीच में डिफरेंस बिल्कुल समान हो। फॉर एग्जांपल क्या, जैसे एक लिए, तीन लिए, पाँच लिए, सात लिए, तो आप अगर तीन में से एक घटाओगे तो भी दो आएगा, पाँच में तीन घटाओगे फिर भी दो आएगा, और सात से पाँच घटाओगे फिर भी दो होगा। अर्थात वैसा अनुक्रम जिसका अंतर समान हो उसे ही हम लोग एपी कहेंगे। अगर कोई आदमी लिख देता है एक तीन चार सात, तो इसमें कितना अंतर है, दो, चार तीन एक घटाएं एक, साढ़े चार घटाएं तीन, यानी कि अनुक्रम समान नहीं है, यानी कि अंतर समान होना चाहिए। जो कुछ कुछ टर्म्स है जो जिसे हमें पढ़ना है। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे टू हुआ, फोर हुआ, सिक्स हुआ, एट हुआ। तो सबसे फर्स्ट है कि ए क्या होता है, यानी कि प्रथम पद, सबसे फर्स्ट टर्म, यानी कि इसे ही हम लोग ए कहते हैं, ठीक है। फिर है डी, डी किसे कहते हैं, तो उससे पहले हम लोग जानते हैं, जानेंगे कि इसे ए टू कहेंगे, इसे ए थ्री कहेंगे और इसे ए फोर कहेंगे। तो आता है डी, डी किसे कहते हैं, तो जो ये डिफरेंस निकल रहा था ना इन दोनों के बीच, उसे हम सार्वंतर कहते हैं। कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला होता है इसका क्या, A two minus A one, या फिर आप ऐसे निकाल सकते हैं A three minus A two, दोनों से समान आ जाएगा। कैसे, A two minus A one मतलब चार माइनस टू दो ही आ रहा है, फिर ए थ्री मतलब सिक्स, सिक्स माइनस फोर यानी कि समान आ रहा है। आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि आखिरकार सार्व अंतर क्या होता है। उससे एन क्या है, पदों की संख्या, ये हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे। फिर क्या ए एन क्या होता है, अंतिम पद। हो सकता है कि ये अनुक्रम चलते चलते जाकर पचास पर जाकर खत्म हो जाए, तो इसे हम लोग ए एन कहेंगे। चलिए हम लोग इसे कुछ बेहतरीन क्वेश्चन आज लेकर आया हूँ, चलिए कर लेते हैं। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न समांतर श्रेणी सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस का हमें सार अंतर ज्ञात करना है। जो मैंने पढ़ाया है उसके बेसिस पर आपको ये बनाना है। ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड का एग्जाम में भी आ चुका है। तो कैसे बनाएंगे, सिंपल है। सबसे पहले ए पी लिख लेंगे। क्या ए पी, ए पी मतलब समांतर श्रेणी बराबर सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस। फिर क्या करते हैं, इससे हम लोग ए वन करेंगे, ठीक है, इसे ए टू, ठीक है, इसे ए थ्री, ठीक है, इसे ए फोर। यानी कि डी क्या होता है, सिंपल है, क्या A two minus A one, यानी कि eleven minus seven equal to कितना आएगा, तीन। तो हमारा तीन ऑप्शन कहीं दिख रहा है, सॉरी फोर आएगा, तो फोर हमें कहीं दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, यहाँ फोर आएगा। यही ऐसा ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका एग्जाम में आएगा, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको फॉर्मूला दूंगा। क्या मैं दूंगा, एक फॉर्मूला दूंगा। क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए एन बराबर में A plus N minus one into D. इसी फार्मूला का यूज करके हम लोग क्वेश्चंस करेंगे। आप जान गए ए एन क्या होता है, अंतिम पद, ए क्या होता है, पद, प्रथम पद, डी क्या होता है सार्व अंतर, और एन क्या होता है पदों की संख्या। उसी पर मैं एक क्वेश्चन लेकर आया, ये भी बिहार बोर्ड में ग्यारह सत्रह अठारह, कहने का मतलब है कि ये पूछे जाते ही रहा है। क्या करा है, किसी ए पी वन एक तीन पाँच सात का हमें ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे, बिल्कुल ईजी है। सब लिखेंगे ए पी वो एक तीन पाँच सात, फिर मैंने जैसे बताया वैसे करेंगे। कैसे, इसे ए कहते हैं, इसे ए टू कहते हैं, इसे ए थ्री, इसे ए फोर, यानी कि हमें ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। तो हमारा ए क्या हो जाएगा वन, ठीक है। डी क्या होगा, यानी कि सार्व अंतर, क्या फॉर्मूला होता है A two minus A one, यानी कि तीन माइनस ए कितना आएगा दो। कितना हुआ पद, ग्यारहवां पद, यानी कि एन का वैल्यू कितना होगा इलेवन। तो चलिए हम लोग फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं। क्या होगा, ए एन इक्वल टू में A plus N minus one into D. तो ए एन हमें ज्ञात करना है, ए कितना है वन प्लस एन कितना दिया हुआ eleven minus one into D कितना आया हमारा टू, बिल्कुल सही है, यानी कि वन प्लस ग्यारह में से एक गया दस इंटू दो, दस दूना बीस और एक इक्कीस। वाह, ये यही हमारा वैल्यू आ गया। अब हम लोग आगे और कुछ टर्म सीखेंगे। हमें आगे जाकर चैप्टर में पूछा जाएगा कि किसी भी समांतर श्रेणी के हम लोग पद का योग कैसे ज्ञात करेंगे, मतलब एडिशन, कि इतने पदों के बाद उसका योग कितना होगा। तो उसे कुछ मैं फॉर्मूला लेकर आया हूँ। क्या होता है, एन बाई टू, एन से आप परिचित है, क्या होता है पदों का संख्या, ए से आप परिचित है, एन सबसे आप परिचित पहले मैंने बेसिक में करा दिया है। तो इसी दोनों फॉर्मूला का यूज कर कर बनाएंगे। ये बहुत कम केसेस में यूज होता है, मैक्सिमम बार हम लोग यही फॉर्मूला का यूज करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सोच रहे होंगे मैं इतना सारा क्वेश्चन क्यों करवा रहा हूँ, मैं आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ, इसलिए मैं सारा क्वेश्चन करवा रहा हूँ। अगला क्वेश्चन क्या है कि श्रेणी एक चार सात दस को बीस पदों तक जोड़े। मैंने कहा है अगर जोड़ने का बात है तो हम लोग क्या करेंगे, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। हम लोग जानते हैं ए क्या होता है, इसे ए वन कहते हैं, इसे A two, A three, A four. तो ए क्या है हमारा वन, ठीक है, ये तो क्लियर है। डी क्या होता है सार्व अंतर, फॉर्मूला क्या होता है A two minus A one, यानी कि फोर माइनस वन, यानी कितना आएगा ये हमारा थ्री। उसी तरह कितने पदों तक कहा है बीस पद, मैंने कहा है पद की बात आते ही हम क्या करेंगे एन, एन कितना है ट्वेंटी, और फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। क्या फॉर्मूला होता है एस एन इक्वल टू में N by two two A plus N minus one into में डी, यानी कि एन कितना है twenty, twenty upon two into two into A कितना है वन प्लस एन कितना बात कहा गया है twenty minus one into D कितना है थ्री। अब सॉल्व कर देंगे, कितना में कटेगा तीन बार में, टू से दो प्लस बीस में से एक जाएगा कितना आएगा नाइनटीन इंटू में थ्री, ठीक है। फिर तीन टू प्लस नाइन्टी थ्री जा फिफ्टी सेवन होता है, यानी कि लिख सकते हैं हम लोग टेन इंटू जुड़ेगा कितना आएगा फिफ्टी नाइन, यानी कि पाँच सौ नब्बे, यानी कि इस बीस पदों का योग इतना आएगा। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हम एक्सरसाइज में करने हैं, इसलिए मैं पहले ही करवा दे रहा हूँ ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो। चलिए आज का लेक्चर यही खत्म होता है। अगले लेक्चर में हम लोग बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस करेंगे इसी चैप्टर के। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thanks for watching video.